प्रिय मित्रों, हम दैनिक श्री रामचरितमानस की कथा अपने YouTube चैनल के माध्यम से आप सभी भगवत प्रेमियों को सुनाते हैं। मैं कोई बहुत बड़ा व्यास नहीं हूँ। अगर मेरे द्वारा कही गई कथा में कुछ त्रुटियाँ हो तो आप हमें कमेंट के माध्यम से बताएंगे, ताकि हम में जो अशुद्धियाँ हो, जो गलतियाँ हो, उसको हम सुधार सकें। आपके द्वारा किया गया कमेंट मेरा मार्गदर्शक बनेगा। आप लोगों से हम सादर करबद्ध प्रार्थना करते हैं कि मेरे द्वारा कही गई कथा को सुने। आज का जो प्रसंग है कि श्री हनुमान जी ब्रह्मास्त्र में बंधाकर लंका में रावण के सामने लाए गए हैं। रावण उनसे पूछताछ कर रहा है कि तुम कौन हो? तो हनुमान जी कहते हैं कि हम प्रभु श्री राम के दूत हैं। उसके बाद हनुमान जी को रावण की भरी सभा में लाकर उनके पूंछ में कपड़ा लपेटकर और उनके पूंछ में आग लगा दी जाती है। तो श्री हनुमत लाल जी प्रभु के कृपा से ऊपर उड़कर पूरे लंका को जला डालते हैं, लंका का दहन कर देते हैं। तो आइए हम कथा शुरू करते हैं कि जानऊ मैं तुम्हारी प्रभुताई, जय सिया राम जय जय हनुमान। असहस बाहु सन परिलराई, जय सिया राम, जय जय हनुमान। समर बाली सन करि जसु पावा। जय सिया राम, जय जय हनुमान। असुनि कपि बचन बिहसी बिहरावा। जय सिया राम, जय जय हनुमान। मैं तुम्हारी प्रभुता को खूब जानता हूँ। हनुमान जी कह रहे हैं रावण को कि सहस्त्र बाहों से तुम्हारी लड़ाई हुई थी और बाली से युद्ध करके तुमने यश प्राप्त किया था। हनुमान जी के मार्मिक वचन सुनकर रावण ने हंसकर बात टाल दी। अखायउ फल प्रभु लागी भूखा, जय सिया राम, जय जय हनुमान। कपि सुभाव ते तोरे उरुखा, जय सिया राम, जय जय हनुमान। सबके देह परम प्रिय स्वामी, जय सिया राम, जय जय हनुमान। अम्मा रही मोहि कुमारग गामी, जय सिया राम, जय जय हनुमान। हे राक्षसों के स्वामी, मुझे भूख लगी थी, इसलिए मैंने फल खाए और बानर के स्वभाव के कारण वृक्ष तोड़े। हे निशाचरों के मालिक, देह सबको प्रिय है। कुमार्ग पर चलने वाले दुष्ट राक्षस जब मुझे मारने लगे तो जिन मोहि मारा अत्ते मैं मारे, अत्ते ही पर बांध उतनय तुम्हारे। मोहि न कछु बांधे कैला जा, जय सिया राम, जय जय हनुमान। अकिन्न चाहु निज प्रभु कर काजा, जय सिया राम, जय जय हनुमान। तब जिन्होंने मुझे मारा उनको मैंने भी मारा। उस पर तुम्हारे पुत्र ने मुझको बांध लिया, किंतु मुझे अपने बांधे जाने का कुछ भी लज्जा नहीं है। मैं तो अपने प्रभु का कार्य किया चाहता हूँ। अब बिना बिनती करऊ जोरी कर रावण, जय सिया राम जय जय हनुमान। असुनहु मान तजी मोर सिखावन, जय सिया राम जय जय हनुमान। देखहु तुम निज कुलहि बिचारी, जय सिया राम जय जय हनुमान। अब्रह्म तजि भजहु भगत भयहारी, जय सिया राम जय जय हनुमान। हे रावण, मैं हाथ जोड़कर तुमसे विनती करता हूँ, तुम अभिमान छोड़कर मेरी सीख सुनो। तुम अपने पवित्र कुल का विचार करके देखो और भ्रम को छोड़कर भक्त भयहारी भगवान को भजो। अज्जा के डर अति काल डराई, अजो सुर असुर चराचर खाई। अता सो भयरु कबहु नहीं की जय, अमोरे कहे जानकी दीजय। जो देवता राक्षस और समस्त चराचर को खा जाता है, वह काल भी जिनके डर से अत्यंत डरता है, उनसे कदापि बैर न करो और मेरे कहने से जानकी जी को दे दो। अप्रणत पाल रघुनायक करुणा सिंधु खरारी, गए शरण प्रभु राखी हैं तब अपराध बिसारी। खर के शत्रु श्री रघुनाथ जी शरणागतों के रक्षक और दया के समुद्र हैं। शरण जाने पर प्रभु तुम्हारा अपराध भुलाकर तुम्हें अपनी शरण में रख लेंगे। राम चरण पंकज उर धरहूं, जय सिया राम जय जय हनुमान। अलंका अचल राज तुम करहूं, जय सिया राम जय जय हनुमान। ऋषि पुलस्ति जसु विमल मयंका, जय सिया राम जय जय हनुमान। अत्यहि शशि महु जनि ओहु कलंका, जय सिया राम जय जय हनुमान। तुम श्री राम जी के चरण कमलों को हृदय में धारण करो और लंका का अचल राज्य करो। ऋषि पुलस्त जी यश का यश निर्मल चंद्रमा के समान है। उस चंद्रमा में तुम कलंक न बनो। राम नाम बिनु गिरा न सोहा, जय सिया राम, जय जय हनुमान। देख बिचारी त्यागई मद मोहा, जय सिया राम, जय जय हनुमान। अब बसनहीन नहीं सोह सुरारी, जय सिया राम, जय जय हनुमान। सब भूषण भूषित बर नारी, जय सिया राम, जय जय हनुमान। राम नाम के बिना वाणी शोभा नहीं पाती। मद मोह को छोड़कर छोड़ विचार कर देखो, हे देवताओं के शत्रु, सब गहनों से सजी हुई सुंदरी स्त्री भी कपड़ों के बिना नंगी शोभा नहीं पाती। राम विमुख संपत्ति प्रभुताई, जय सिया राम, जय जय हनुमान। अजाई रही पाई बिनु पाई, जय सिया राम, जय जय हनुमान। सजल मूल जिन सरितन नाही, जय सिया राम, जय जय हनुमान। बरस गए पुनि तब ही सुखाही, जय सिया राम, जय जय हनुमान। राम विमुख पुरुष की संपत्ति और प्रभुता रही हुई भी चली जाती है और उसका पाना न पाने के समान है। जिन नदियों के मूल में कोई जल स्रोत नहीं है, अर्थात जिन्हें केवल बरसात का ही आसरा है, वे वर्षा बीत जाने पर फिर तुरंत ही सूख जाते हैं। अशुनु दस कंठ कह उपन रोपी, जय सिया राम, जय जय हनुमान। अभिमुख राम त्राता नहीं कोपी, जय सिया राम, जय जय हनुमान। असंकर सहस विष्णु अजतोही, जय सिया राम, जय जय हनुमान। अस कहीं न राखी राम कर द्रोही, जय सिया राम, जय जय हनुमान। हे रावण सुनो, मैं प्रतिज्ञा करके कहता हूँ कि राम विमुख की रक्षा करने वाला कोई नहीं है। हजारों शंकर, विष्णु और ब्रह्मा भी श्री राम जी के साथ द्रोह करने वाले तुमको नहीं बचा सकते। मोह मूल बहुशूल प्रद, त्यागहु तम अभिमान, भजहु राम रघुनायक, कृपा सिंधु भगवान। मोह ही जिसका मूल है, ऐसे अज्ञान जनित बहुत पीड़ा देने वाले तम रूप अभिमान का त्याग कर दो और रघुकुल के स्वामी कृपा के समुद्र भगवान श्री रामचंद्र जी का भजन करो। अजदपि कही कपि अति हित बानी, जय सिया राम जय जय हनुमान। अभगति विवेक विरति नैसानी, जय सिया राम जय जय हनुमान। अब बोला बिहसी महा अभिमानी, जय सिया राम जय जय हनुमान। मिला हम ही कपि गुरबर ज्ञानी, जय सिया राम जय जय हनुमान। यद्यपि हनुमान जी ने भक्ति, ज्ञान, वैराग्य और नीति से सनी हुई बहुत ही हित की वाणी कही, तो भी वह महान अभिमानी रावण बहुत हंसकर व्यंग से बोला कि हमें यह बंदर बड़ा ज्ञानी गुरु मिला है। अमृत्यु निकट आई खल तो ही, जय सिया राम जय जय हनुमान। अल्लाह के सिया धम शिखावन मोही, जय सिया राम जय जय हनुमान। उल्टा होई कह हनुमाना, जय सिया राम जय जय हनुमान। मति भर मति भ्रम तोर प्रकट मैं जाना, जय सिया राम जय जय हनुमान। रे दुष्ट, तेरी मृत्यु निकट आ गई है, अधम मुझे शिक्षा देने चला है। हनुमान जी ने कहा, इससे उल्टा ही होगा, अर्थात मृत्यु तेरी निकट आई है, मेरी नहीं। यह तेरा मति भ्रम बुद्धि का फेर है, मैंने प्रत्यक्ष जान लिया है। असुनी कपि बचन बहुत खिसियाना, जय सिया राम जय जय हनुमान। अबेगिन हरहूँ मूढ़ कर प्राणा, जय सिया राम जय जय हनुमान। असुनत निशाचर मारन धाये, जय सिया राम जय जय हनुमान। सचिवन सहित विभूषण आए, जय सिया राम जय जय हनुमान। हनुमान जी के वचन सुनकर वह बहुत ही कुपित हो गया और बोला, अरे इस मूर्ख का प्राण शीघ्र ही क्यों नहीं हर लेते। सुनते ही राक्षस उन्हें मारने दौड़े। उसी समय मंत्रियों के साथ विभीषण जी वहां आ पहुंचे। अन्नाई शीस करि विनय बहुता, जय सिया राम जय जय हनुमान। अनीति विरोध न मारिय दूता, जय सिया राम जय जय हनुमान। आन दंड कछु करिय गोसाई, जय सिया राम जय जय हनुमान। असबहि कहा मंत्र भल भाई, जय सिया राम जय जय हनुमान। उन्होंने सिर नवाकर और बहुत विनय करके रावण से कहा कि दूत को नहीं मारना चाहिए, यह नीति के विरुद्ध है। ये गोसाई, कोई दूसरा दंड दिया जाए। सबने कहा, भाई यह सलाह उत्तम है। असुनत बचन सुनत बिहसी बोला दस कंधर, अंग भंग करी पठई बंदर। वह सुनते ही रावण हंसकर बोला, अच्छा, बंदर को अंग भंग करके भेज दिया जाए, यानी कि लौटा दिया जाए। कपि के ममता पूछ पर सबहि कहु समुझाई, तेल बोरी पट बांधी पुनी पावक देहु लगाई। मैं सबको समझा कर कहता हूँ कि बंदर की ममता पूंछ पर होती है, अतः तेल में कपड़ा डुबोकर उसे इसकी पूंछ में बांधकर फिर आग लगा दो। अब पूंछहीन बानर तह जाई, जय सिया राम जय जय हनुमान। अतब सठ निज नाथ ही लई आई, जय सिया राम जय जय हनुमान। अजिनके किन्नसी बहुत बड़ाई, जय सिया राम जय जय हनुमान। अब मैं देखूं तिनकै प्रभुताई, जय सिया राम जय जय हनुमान। जब बिना पूछ का वह बंदर वहां अपने स्वामी के पास जाएगा, तब यह मूर्ख अपने मालिक को साथ ले आएगा, जिनकी इसने बहुत बड़ाई की है। मैं जरा उनकी प्रभुता सामर्थ्य तो देखूं। अब बचन सुनत कपि मन मुस्काना, भई सहाय सारद मैं जाना। जातु धान सुनि रावण बचना, अल्लाह गए रचय मूढ़ सोई रचना। यह वचन सुनते ही <clears throat> Hanuman ji मन में मुस्कुराए और मन ही मन बोले कि मैं जान गया कि सरस्वती जी इसे ऐसी बुद्धि देने में सहायक हुई। रावण के वचन सुनकर मूर्ख राक्षस वही पूंछ में आग लगाने की तैयारी करने लगे। अरहन नगर बसन घृत तेला, जय सिया राम जय जय हनुमान। अबाढ़ी पूछ किन्न कपि खेला, जय सिया राम जय जय हनुमान। अकौतुक कह आए पुरवासी, जय सिया राम जय जय हनुमान। अमारी चरण करही बहुहासी, जय सिया राम जय जय हनुमान। पूंछ के लपेटने में इतना कपड़ा और घी तेल लगा कि नगर में कपड़ा, घी और तेल नहीं रह गया। हनुमान जी ने ऐसा खेल किया कि पूंछ बढ़ गई, लंबी हो गई। नगरवासी लोग तमाशा देखने आए। वे हनुमान जी को पैर से ठोकर मारते हैं और उनकी बहुत हंसी करते हैं। अब बाजही ढोल देही सब तारी, जय सिया राम जय जय हनुमान। नगर फेरी पुनि पुंछ प्रचारी, जय सिया राम जय जय हनुमान। अपावक जरत देखी हनुमंता, जय सिया राम जय जय हनुमान। अभय परम लघु रूप तुरंता, जय सिया राम जय जय हनुमान। ढोल बजते हैं, सब लोग तालियां पीटते हैं। हनुमान जी को नगर में फिराकर फिर पूंछ में आग लगा दी। अग्नि को जलते हुए देखकर हनुमान जी तुरंत ही बहुत छोटे रूप में हो गए। नींबू की चढ़े कपि कनक अटारी, अभई सभीत निशाचर नारी। बंधन से निकलकर वे सोने की अटारियों पर जा चढ़े। उनको देखकर राक्षसों की स्त्रियां भयभीत हो गई। हरि प्रेरित तही अवसर चले मरुत उनचास, अट्टहास करी गर्जा कपि बढ़ी लाग आकाश। उस समय भगवान की प्रेरणा से उनचासों पवन बहने लगे। हनुमान जी अट्टहास करके गरजे और बढ़कर आकाश से जा लगे। देह विशाल परम हरुआई, जय सिया राम जय जय हनुमान। मंदिर ते मंदिर चढ़ी धाई, जय सिया राम जय जय हनुमान। जरई नगर भा लोग बिहाला, जय सिया राम जय जय हनुमान। झपट लपट बहु कोटि कराला, जय सिया राम जय जय हनुमान।
देह बड़ी विशाल, परंतु बहुत ही हल्की फुर्तीली है। वे दौड़कर एक महल से दूसरे महल पर चढ़े जाते हैं। नगर जल रहा है, लोग बेहाल हो गए हैं। आग की करोड़ों भयंकर लपटे झपट रही है। अत्ता तू हा सुनिए पुकारा, जय सिया राम जय जय हनुमान। यही अवसर को हम ही उबारा, जय सिया राम जय जय हनुमान। अहम जो कहा यह कपि नहीं होई, जय सिया राम जय जय हनुमान। अब बानर रूप धरे सुर कोई, जय सिया राम जय जय हनुमान। हाय बप्पा हाय मैया, इस अवसर पर हमें कौन बचाएगा? चारों ओर यही पुकार सुनाई पड़ रही है। हमने तो पहले ही कहा था कि यह बानर नहीं है, बानर का रूप धरे कोई देवता है। साधु अवज्ञा कर फल वैसा, अजरई नगर अनाथ कर जैसा। जरा नगरु निमिष एक माही, एक विभीषण का गृह नाही। साधु के अपमान का यह फल है कि नगर अनाथ की तरह जल रहा है। हनुमान जी ने एक ही क्षण में सारा नगर जला डाला, एक विभीषण का घर नहीं जलाया। हत्ता कर दूत अनल जय सिरिजा, जय सिया राम जय जय हनुमान। अजरा न सो तै कारण गिरिजा, जय सिया राम जय जय हनुमान। अजारा नगरु निमिष एक माही, जय सिया राम जय जय हनुमान। एक विभीषण कर गृह नाही, जय सिया राम जय जय हनुमान। साधु के अपमान का यह फल है कि नगर अनाथ के नगर की तरह जल रहा है। हनुमान जी ने एक ही क्षण में सारा नगर जला डाला, एक विभीषण घर का, एक विभीषण का घर नहीं जलाया।
शिव जी कहते हैं कि हे पार्वती, जिन्होंने अग्नि को बनाया, हनुमान जी उन्हीं के दूत हैं, इसी कारण से वे अग्नि से नहीं जले। उलटी पलटी अलंका सब जारी, अकूदी परा पुनि सिंधु मजारी। हनुमान जी ने उलट पुलट कर एक ओर से दूसरी ओर तक सारी लंका जला दी, फिर वे समुद्र में कूद पड़े। पूछ बुझाई खोई श्रम, धरि लघु रूप बहोरी, अजनक सुता के आगे ठाढ़ भयउ कर जोरी। पूछ बुझाकर थकावट दूर करके और फिर छोटा सा रूप धारण कर हनुमान जी श्री जानकी जी के सामने हाथ जोड़कर जा खड़े हुए। अम्मा तु मोही दीजे कछु चिन्हा, जय सिया राम जय जय हनुमान, जैसे रघुनायक मोहि दिन्ना, जय सिया राम जय जय हनुमान। अचूरामणि उतारी तब दयऊ, जय सिया राम जय जय हनुमान। अहरस समेत पवन सुत लयऊ, जय सिया राम जय जय हनुमान। हनुमान जी ने कहा कि हे माता, मुझे कोई चिन्ह पहचान दीजिए, जैसे श्री रघुनाथ जी ने मुझे दिया था। तब सीता जी ने चूड़ामणि उतार कर दी। हनुमान जी ने उसको हर्षपूर्वक ले लिया। कहे तात असमोर प्रणामा, जय सिया राम जय जय हनुमान। सब प्रकार प्रभु पूरन कामा, जय सिया राम जय जय हनुमान। दीन दयाल बिरदु संभारी, जय सिया राम जय जय हनुमान। अरौनाथ मम संकट भारी, जय सिया राम जय जय हनुमान। जानकी जी ने कहा कि हे तात, मेरा प्रणाम निवेदन करना और इस प्रकार कहना कि हे प्रभु, यद्यपि आप सब प्रकार से पूर्ण काम है, आपको किसी प्रकार की कामना नहीं है, तथापि दीनों दुखियों पर दया करना आपका विरद है और मैं दीन हूँ। अतः उस विरद को याद करके हे नाथ, मेरे भारी संकट को दूर कीजिए।
तात शक्र सुत कथा सुनायऊं, जय सिया राम जय जय हनुमान। अबान प्रताप प्रभु ही समुझायऊं, जय सिया राम जय जय हनुमान। अब मास दिवस महुनाथु नयावा, जय सिया राम जय जय हनुमान। तो पुनि मोहि जियत नहीं पावा, जय सिया राम जय जय हनुमान। ये तात इंद्रपुत्र जयंत की कथा घटना सुनाना और प्रभु को उनके बाण का प्रताप समझाना, स्मरण कराना। यदि महीने भर में नाथ न आए तो फिर मुझे जीत ही न पाएंगे। कहु कपि के ही विधि राखो प्राणा, जय सिया राम जय जय हनुमान। अतुमहु तात कहत अब जाना, जय सिया राम जय जय हनुमान। तो ही देखी शीतल भई छाती, जय सिया राम जय जय हनुमान। अपुनि मो कहु सोई दीनु सोराती, जय सिया राम जय जय हनुमान। हे हनुमान, कहो मैं किस प्रकार प्राण रखूं। हे तात, तुम भी अब जाने को कह रहे हो। तुमको देखकर छाती ठंडी हुई थी। फिर मुझे वही दिन और वही रात। जनक सुतहि समुझाई करी, बहु विधि धीरजु दिन। अचरण कमल सिरुनाई कपि, गबनु राम पहिकिन। हनुमान जी ने जानकी जी को समझाकर बहुत प्रकार से धीरज दिया और उनके चरण कमलों में सिर नवाकर श्री राम जी के पास गमन किया। तो बोलिए जय सिया राम, जय सिया राम जय जय हनुमान, जय सिया राम जय जय हनुमान, जय सिया राम जय जय हनुमान, जय सिया राम जय जय हनुमान। संकट मोचन कृपा निदान, जय सिया राम जय जय हनुमान। दीन दयाल बिरदि संभारी, जय सिया राम जय जय हनुमान। अहरहु नाथ मम संकट भारी, जय सिया राम जय जय हनुमान।
एक घड़ी या दो घड़ी यादों में पुनियाद, तुलसी संगत साधु की हरे कोटि अपराध। सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या राम लला की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय। हर हर महादेव, जय शिव शंभो।